नमस्ते बच्चों C L E K K C B S E school Chikodi कक्षा छः और सात की ऑनलाइन क्लास में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करती हूँ। आज की इस कक्षा में हम पढ़ने जा रहे हैं बच्चों।
की छोटी की और बड़ी की का प्रयोग हम कहाँ कहाँ पर करते हैं, यह उदाहरण के साथ समझने का हम प्रयास करने वाले हैं। ठीक है, तो चलिए सबसे पहला नियम देखते हैं। की का प्रयोग यानी कि छोटी की का प्रयोग हम कहाँ करते हैं। छोटी की जो होता है वो कारण बोधक अव्यय है। कारण बताने के लिए हम क्या करते हैं, उस छोटी की का उपयोग करते हैं। और सबसे आसान तरीका समझने का ये है, जो दो वाक्यों को जोड़ने के लिए हम छोटी की का प्रयोग करते हैं। ठीक है, दो वाक्यों को जोड़ने के लिए सबसे आसान तरीका। तो यहाँ पर एक उदाहरण है, राम ने कहा कि उसके पिताजी का नाम दशरथ है। राम ने कहा, यह एक वाक्य है। और दूसरा वाक्य है, उसके पिताजी का नाम दशरथ है। अब इस दो वाक्यों को जोड़ने का काम किसने किया है? छोटी की ने। ठीक है, हम्म, समझ में आया? उसी के साथ साथ दूसरा एक उदाहरण मैं देती हूँ आपको। चाचा जी ने कहा, देखिए चाचा जी ने कहा, अब यहाँ पर मैं क्या करती हूँ, डबल इन्वर्टेड कॉमा डालती हूँ और उसके उसे पैसा मत दो, यानी कि जो भी हमारे मुंह से निकली बात जैसा है वैसा हम प्रयुक्त करते हैं, उस वहाँ पर भी छोटी की का उपयोग होता है। ठीक है, समझ में आया? हम्म, चाचा जी ने कहा उसे पैसा मत दो। हम्म, और एक वाक्य, मैं बाहर जाने वाला ही था कि बारिश होने लगी। अब मैं बाहर जाने वाला ही था, यह एक वाक्य है, और बारिश होने लगी, यह एक वाक्य है। इन दो वाक्यों को जोड़ने के लिए हमने किसका प्रयोग किया है? छोटी की का प्रयोग किया है। मैंने यहाँ पर एक ही उदाहरण दिया है बच्चों। आपके टेक्स्ट बुक दसवीं कक्षा के टेक्स्ट बुक में two nought eight, page number two nought eight पर की और की का प्रयोग, इसका व्याकरण भाग दिया गया है, तो आप वहाँ पर उदाहरण दे सक देख सकते हो कि बहुत सारे उदाहरण दिए गए हैं वहाँ पर, और सिर्फ मैंने एक उदाहरण देकर है क्योंकि ये पुनरावलोकन क्लास है, पिछले क्लास का ही यह क्या है, सेतुबंध के माध्यम से मैं आपको समझाने की कोशिश कर रही हूँ। अगर आपको ज़्यादा उदाहरण चाहिए तो आप वहाँ पर देख सकते हो। ठीक है, अब दूसरा नियम देखिए, छोटी की के प्रयोग से वाक्य में विकल्प का बोध कराने के लिए भी होता है। क्या होता है? वाक्य में विकल्प। छोटी की का प्रयोग कहाँ पर होता है? वाक्य में विकल्प। चाय पियोगी कि कॉफी? हम्म, चाय और कॉफी यह एक शब्द है और दूसरा शब्द यानी कि विकल्प दिया गया है, यहाँ पर ऑप्शंस हैं। हम्म, वहां पर क्या किया जाता है? की का प्रयोग किया जाता है। सूरज आया है कि राज, विकल्प है ना, सूरज आया है कि राज, तो यहाँ पर भी हमने क्या किया है? छोटी की का प्रयोग किया है। तो ऑप्शंस बताने के लिए या तो हिंदी में हम क्या कहते हैं, विकल्प बताने के लिए भी छोटी की का उपयोग होता है। ठीक है, अब दूसरा देखिए, बड़ी की का उपयोग हम कहाँ कहाँ पर करते हैं। तो सबसे पहला नियम उसका है स्त्रीलिंग एक वचन तथा बहुवचन सूचक संज्ञा शब्दों के संबंध बताने के लिए बड़ी की का प्रयोग किया जाता है। स्त्रीलिंग एक वचन तथा बहुवचन संज्ञा शब्द यानी कि दो संज्ञा शब्दों के बीच में यहाँ पर बड़ी की का उपयोग होता है। ठीक है, अब देखिए उदाहरण के तौर पर मैंने यहाँ पर दिया है कि शहर की लड़कियाँ, यहाँ पर एक शहर और दूसरा है लड़कियाँ, दो संज्ञा शब्द हैं और उनके बीच में जो दिया गया है संबंध सूचक, संबंध बताने के लिए बड़ी की का प्रयोग किया गया है। उसी के साथ साथ और उदाहरण देखिए यहाँ पर, भारत की राजधानी, दो संज्ञा शब्द है यहाँ पर, बेटे की लड़की, देखिए मोहन की किताबें, आपकी बातें, घर की रोटियां, उसी के साथ साथ राजा की बेटी भी हो सकती है। यहाँ पर आप लिख सकते हो राजा की बेटी, हम्म, राजा की बेटी। हम्म, तो इस प्रकार के भी शब्द, शब्दों में हम क्या करते हैं, दो संज्ञा शब्दों के बीच में, संज्ञा यानी कि नामपद, इन दोनों के बीच में हम क्या करते हैं, बड़ी की का प्रयोग करते हैं। ठीक है, हम्म, अब दूसरा देखिए नियम, क्रिया के रूप में भी की का प्रयोग किया जाता है। क्रिया के रूप में यानी कि क्रिया पूर्ण होती है तब भी हम क्या करते हैं, बड़ी की का उपयोग करते हैं। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर, यहाँ पर जो आ, ये किया है, कमल ने परीक्षा पास की, कमल ने परीक्षा पास की, यानी कि यहाँ पर वाक्य पूर्ण हुआ है और क्रिया के रूप में हमने किसका प्रयोग किया है? की का प्रयोग किया है। मैंने दिल्ली की यात्रा की, मैंने क्या की यहाँ पर? दिल्ली की यात्रा की। उसने कोई गलती नहीं की। तो इस प्रकार से हम क्या करते हैं, क्रिया के रूप में भी की का, बड़ी की का प्रयोग करते हैं। ठीक है, समझ में आया होगा आपको बच्चों। तो अगला जो वाक्य, अगला जो उदाहरण है वो देखिए यहाँ पर, संबंध बोधक अव्यय के रूप में भी की का प्रयोग किया जाता है। संबंध बोधक, संबंध दर्शाने के लिए पहला नियम जो था, एक वचन तथा बहुवचन दो संज्ञा शब्दों में संबंध बताने के लिए, दो संज्ञा शब्दों में संबंध बताने के लिए हम क्या करते थे, की का प्रयोग करते थे, बड़ी की का। अब ये, ये भी सेम वैसा ही है, संबंध बोधक अव्यय, यानी कि कोई भी दो शब्द हो उनमें अगर हम संबंध दर्शाते हैं तो वहाँ पर क्या करते हैं, हम बड़ी की का उपयोग करते हैं। अब यहाँ पर मैंने लिया है राजा की बेटी, राजा और उनके बेटी में दो संबंध दर्शाने के लिए बड़ी की का हमने उपयोग किया है। राम की ओर, राम की ओर, राम की ओर, उसके राम की ओर, यानी कि यहाँ पर भी दो शब्दों में हमने क्या किया है, संबंध दर्शाने के लिए की का उपयोग किया है। उसकी तरफ, उसकी यहाँ पर जो की है सर्वनाम को लगाकर आई है ये की, और ये की जो है वो संबंध दर्शाने के लिए उसका प्रयोग किया जाता है। साथ साथ पेड़ की भांति। ठीक है बच्चों, आपको समझ में आ रहा है संबंध दर्शाने के लिए, यानी कि ये जो की है ये संबंध बोधक अव्यय में आता है। आपको पता है कि क्रिया विशेषण अव्यय में चौथा जो अव्यय है वो है संबंध बोधक अव्यय, और उसमें हमने देखा है कि का, की, के, हम्म, और ऐसे जो शब्द होते हैं वो संबंध दर्शाने वाले अव्यय होते हैं। और यहाँ पर भी हम क्या करते हैं, बड़ी की जो है वो संबंध बोधक अव्यय के रूप में हम यहाँ पर लेते हैं। ठीक है बच्चों, आशा करती हूँ कि आपको की और की का प्रयोग समझ में आया होगा। तो अगले क्लास में हम एक नई टॉपिक के साथ आने वाले हैं। तब तक के लिए धन्यवाद।